आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi guys, हमें यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है। क्वेश्चन में क्या कहा है, oxygen is heated, oxygen is heated from 300 to 600। Oxygen को हीट किया 300 से 600 at constantpressure of 1 bar. Okay, what is the increase in molarentropy? So हमें किसमें बताना है कि इंक्रीज molarentropy में कितना इंक्रीज होगा। Okay, so molar heat capacity in joule per kelvin per mole for oxygen बताना क्या दे रखा है, CP is equal to ten plus ten की पावर माइनस टू माइनस टेन की power six T square. Okay, so हमें ये दे रखा है, हमें निकालना क्या, बेसिकली इंट्रॉपी निकालनी है। ओके, सो इंट्रॉपी का क्या फॉर्मूला होता है, entropy is equal to CP by T, entropy is equal to CP T T by T. Okay, और हमें रेंज क्या दे रखी है, 300 से 600 तक। ओके, सो इसका इंटीग्रेशन 300 से 600 तक। ओके, सो सी सी पी क्या दे रखा है हमें, सी पी दे रखा है टेन प्लस टेन की power minus two T minus ten की power six T square divided by T, okay, into D T. Okay, so अभी हमें इंटीग्रेशन करना है, इंडिविजुअल इंटीग्रेशन कर देते हैं, ten by T D T, इसका इंटीग्रेशन प्लस टेन की पावर माइनस टू का डी टी का इंटी, इसका इंटीग्रेशन माइनस टेन की पावर सिक्स टी का integration T D T. Okay, 300 से 600 तक। Okay, so so delta S equals to delta S की वैल्यू क्या आएगी, ten L N T, L N T, T, T आएगा T two by T one, so six hundred by three hundred that is equals to two L N two plus ten की power minus two T six hundred minus three hundred plus ten की power six by two T square, T square यानी टी स्क्वायर यानी सिक्स सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर माइनस थ्री हंड्रेड का स्क्वायर। ओके, सो यहाँ पे ये क्या है, टेन की पावर माइनस सिक्स है। ओके, टेन की पावर माइनस सिक्स, तभी नहीं तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, नहीं तो इनको, इनको तो सीधा इग्नोर कर सकते थे अगर ऐसा होता। So so on solving this comes out to be nine point eight, nine point eight six five, six five joule per mole per kelvin. Okay, so answer is 9.8. Thank you guys.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।